So hey guys, how are you? Welcome back to our YouTube channel. It's technical time. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ roasting channel के बारे में. अगर आपका ऐसा कोई प्लान है कि आप roasting channel खोलना चाते हो या ऐसे बहुत सारे जो point होते है roasting channel में कि किस तरीके से किया जाता है, कैसे वीडियो की clip ढूंडी जाती है और किस इसाफ से हम non copyrighted जो वीडियो clips वेगेटा जो होती है animation type की वीडियो वेगेटा होती है, वो कहा से download करें और किस तरीके से हम start कर सकते हैं मालनीजिए विगनर यूटूबर हो आप और अभी आप start करना चाहते हो, या start कर भी चुके हो नए या नए है आपका roasting channel और किस तरीके से आप उसे आगे लिखे जा सकते हो आज किस वीडियो में उसी के बारे में बात करने वाले है वीडियो में आगे बरने से पहले में आपको एक बात बता दू तो guys, अगर आपका roasting channel नहीं है या आप interested नहीं हो इस topic पे या वीडियो पर तो वीडियो को अगी छोड़ के जा सकते हो इस वीडियो को पूरा watch वह ही करना जो आप roasting channel खोलना चाहते हो या roasting channel पर कुछ करना चाहते हो, कुछ सीखना चाहते हो इस मामले में, यानि रोस्टिंग चैनल कैसे करते हैं, किस तरीके से आप effect लगा सकते हो, music लगा सकते हो, कहां से आप animation डाउनलोड कर सकते हो, इसी के बारे में आज की वीडियो में बात कने वाले हैं, तो गाइस बिना आपका जाधा time रिजिट किये, चलिए आज की वीडियो टाइब की वीडियो से बिलेगी, जो एक reaction टाइब का होता है, आपने बहुत सारे memes देखे होंगे, तो memes टाइब की वीडियो आप फ्री में कैसे डाउनलोड कर सकते हो, तो गाइस, वीडियो में आज बढ़ने से पहले में आपको एक ची बताना चाहूँगा, कि जो मैं application ब आप mobile से ही editing करते हो, सारा का mobile से ही आपका complete होता है, तो एप डाउनलोड कर सकते हो, बहुत जादा helpful होगा, तो finally हमें जाना है अपने प्ले स्टोर में, यह मैं उनके लिए बता रहा हूँ जो Android user है, यहाँ पर आपको सर्च करना है, बिलिप सी, यहाँ पर देख सकते हो, मैं आपने बहुत सारे रोस्टिंग चैनल में देखे होंगे, रियक्ट होता है, जो होता है थोड़े वह गेमपली की वीडियो लगाते हैं, साथ ही साथ है ऐसे इस कैरेक्टर टाइप के एनिमेशन लगाते हैं, नीचे आपको एक थ्री डॉट का ओप्चन मिलडा होगा, यह अगर आपको सर्च करना है अपने मूड के अकॉर्डिंग, कि भाई मुझे क्या चाहिए, हैपी मूड, सैड, जो भी आपको सर्च करना है तो आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हो, अगर आपको खाली ऐसे देखना है कि भाई लिस्ट में कौन सी एनिमेशन टाप की वीडियो से हैं, तो आपको यहाँ पर नीचे थ्री डॉट का भी ए देखतों यह बहुत चलता है, और दूसरा यह रो नहाँ भी चलता है, बहुत ज्यादा चलता है यह रोस्टिंग चैनल पर आपको बंद भी कर सकते हो चाली भी कर सकते हो तो आपको एडिटीटिंग पर दिखना पड़ाएगा, एक तो यह वाला भी बहुत सारे जो है कोप अब मुझे यह लगता है कि यह copyright free है सबसे अची बात ही है कि copyright free इस पर कोई भी किसी भी तरीकर आपको copyright नहीं आता अब मैं आपको website पे लिखे चलता हूँ और मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ blipsy आप आपको blipsy सर्च कर देना है blipsy.com अब यहाँ पर जाना है मैं desktop version खोड लेता हूँ उसका तो गाइस यहाँ पर मैं आपको इसके term condition भी दिखाऊंगा और साथी साथ मैं आपको यह भी बताऊंगा कि रोस्टर वेकिर जो हैं जादा तर्व कून सा background music यूज़ करते हैं उसका link मैं है जो description part में दे दूँगा अभी मत चले जाना आप description में तो guys यहाँ पर देखो कि यहाँ पर भी आप सर्च करते हो सेम है यहाँ पर आपको ID बनाने का sign up करने का भी option दे रहा है लेकिन आपको sign up करना है या नहीं करना आप ऐसे भी download कर सकते हो तो simply इसी तरीके से है copyright video है तो सारे animation आप यहाँ से download कर सकते हो और fair use में ला सकते हो जैसे माली जी reaction channel हो गया wines videos हो गई और roasting channel हो गया तो इन चैनलों पर आप इसका use कर सकते हो बहुत असानी से और description में जो है मैंने copyright video music का एक link दिया है आप वहाँ से उस music को download कर लेना क्योंकि mostly जो roasted वगेरा होते हैं उस music का ही जादा तरी use करते हैं और sound effect का भी मैंने link I think मैं दे दूँगा आपको तो आप description में देख लेना कि sound effect का भी मैंने किसी ना किसी का link दे रखा होगा आप उसको download करके sound effect जो होता है उसको guys आपको अपने हिसाफ से लगा लेना क्योंकि आपको तो पता ही होगा editing आ जो gameplay की video होती है तो non copywriter video भी आप download करके इस तरीके से roasting video बना सकते हो तो guys ये video काफे ज़्यादा helpful रही होगी आपके लिए अगर आपको इसमें कुछ भी अच्छा लगो तो आप comment section में comment करके जरू बताना कि क्या सही है क्या गला है तो आपके पास कोई opinion हो तो आप भी मुझ opinion दे सकते हो मैं मिल तो हमसे किसी नई वीडियो में किसी interesting topic के साथ तब तक के लिए goodbye and take care